हेलो दूस्तों जैहिन नमस्कार स्वागत एक पर फिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल में दूस्तों अज वात करेंगे टेरिटोरियल आर्मी भरती के बारे में यहाँ पे आपको बता दें कि टेरिटोरियल आर्मी की OPCL बेप्शाइट पर आप सभी के लिए यह भरती निकाली गई है सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी इस भरती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें महला और पुरूस दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे इस भरती में आपको बता दिये जाए सिलेक्शन प्रोसेस क्या माल गया य आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी तो दोस्तो वीडियो को आप टोटल कमप्लीट देखते रहेगा तभी सभी की उस सेन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे दोस्तो बिना टाइम गवाए चलिए आप सभी क आने वाले टाइम पर कोई भी नई भरती निकल के आए तो आप सभी के पास सबसे पहले पहुंच सके तो यहां पर सबसे पहले आपको शॉट में जानकारी दी जाएगी जो कि उपीसियल बेप साइट पर यह जो नोटीपिकेशन जारी किया गया है उस पर लेके आजूगे हैं तो यहां पर आप नोटीपिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि यहां पर ओर्गनाइजेशन नेम जो ने दिद्धारत किया गया है वो टीए आर्मी बेकंसी है एक्जाम नेम आपको पताई होगा जो कर लिजाए तो ओल ओबर इंडिये यहां पर आप नोटीपि इंडिया है दोस्तों इस भरती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मेल एंट फिमेल दोनों कर पाएंगे यहां पर आप देख पा रहे हों जो कि डारेक्ट भरती की जाएगी यहां पर आल इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलाउं करते हैं वो इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे और यहां पर आपको बता दिया जाया हर स्टेट के कैंडियेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे यहां पर आपको सारी जानकारी दी जाएगी दोस्तों बस वीडियो को आप टोटल कमप्लेट देखते रहे हैं तब इस अभी क्यूसें के डाउट आपके क हो पाएंगे जिंडर यहां पर आप देख पा रहे होंगे मेल केंडियेट इस फॉर्म को अभी दिन कर पाएंगे टीयार में भरती की जो यह जो भरती निकाले गई है इसमें आई यह और भी जानकारी आपको दे दी जाए तो यहां पर टूटल पोस्टों के बारे में बात कर लिए तो यहां पर टूटल पोस्टें जो निधायत की यहां वो आप नोटिफिकेसन को भी चेक कर पा रहे होंगे यहां पर देख पा रहे होंगे जो कि सोल्जर जंजल रिप्टी यानि कि सोल्जर जेडी के पदो पर भरती निकाले गई है सोल्जर कलर एंड यहां पर आप देख पार होंगे The International अभे दन कर पाएंगे उनली आट भी पास भी आभी दन कर पाएंगे बिल्कुल भिना प्रोब्लम के सर्वीसमयन के पदोपर भी भर्ती निकाली गई है हर्वल दार के पदोपर भी भरती मीपनिकाली है यहां पर आये जोन के बारे में बात कर ली जाए जिन कैंडिडेट को पता यह नहीं है कि जोन यानि कि कौन से जोन में यानि कि कौन सा जोन किस राज में आता है तो यह आपको बताएंगे तो यहां पर आप नोटिफिकसन को भी चेक कर पारे होंगे तो जो कि जोन फर्स्ट जोन फर्स्ट जोन तो को आपे दिन्क पाएंगे दिलही 36 गगा इंडिया के candidate जोन फ्रेश स्ट में विलॉंग करते हैं जोन आपको बता दिये जोन सेकेंध में करते हु उनकी लिए यहां पर आप देख पारे होंगे को जोकी बिहार मध्य परदेश उडिसा, उत्तर प्रदेश, उत्तरा खंड, जार खंड, 36 गड़ के कैंडिडेटिस फोन को आवे दिन कर पाएंगे, वो भी जोन 2K, जोन 3 के बारे में यानि कि जोन 3 के बारे में बात कर लिए तो आपको यहाँ पर बता दिये जाए, आप देख पारे होंगे, यहाँ पर अस आंध्रप्रदेश, गुजराद, केरल, तमिल नाडु महाराष्टा, यहाँ पर आप देख पारे होंगे, राजस्थान, और यहाँ पर करनाटक, इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पारे होंगे, दोस्तों, यहाँ पर यह बात कर लिजबरती की सेलैक्शन परिक्रिया के बारे में, तो चैन परिक्रिया जो यहाँ पर निधायत की गए है, आप देख पारे होंगे, फिजिकल फिटनेश टेस्ट होगा, यहाँ पर इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पारे होंगे, पिफिकेशन को भी चेक कर पारे होंगे, पिफि रेली डेट है यानि कि जो एज लिमिट है इस भरती की जो एज लिमिट है वो भरती के बारे में आपको बता दिया जाए तो यहां पर 16 वर्स से टोटल टोटल बैल इस वर्स के बीज़ के कैंडिए इस फॉम को आवे दिन कर पाएंगे एज फिज्गल टेस्ट के बारे में बात कर लिए जातों यहां पर आपको सबसे पहले बताएंगे कि हाइट के बारे में तो हाइट यहां पर mail candidate के लिए सेंटीमेटर के होनी चाहिए रनी यहां पे सोलसु मेंटर की बिल्कुल कंप्लीट करने होगी और यहां पे आप देख पा रहे होंगे 5.33 इंच फीट आपको कूदना होगा चैस्ट यहां पे 77 से लेकर 82 के बीच में चैस्ट आपका होना चाहिए वेट कम से कम 50 किलो का आपका होना चाहिए इस भरती की सैल्टी के बारे में बात कर लिए जैए तो 56,000 रुपए परает 23,000 रुपघी में सैल्टी दी जाएगी अपकी पारे होंगे जो कि soldier dd के पदो पर जो भरती निकालेगे उसके लिए simple simple 10 वी के past candidate यानि कि matrix past candidate हर subject में 45% यानि कि 33% से 45% के बीच में marks आपके हो तो भी sperm को आविदन कर पाएंगे इस post के लिए soldier के पदो पर जो भरती निकालेगे इसके लिए आप देख पारेगे simple simple 10 वी के past candidate हर subject में 35% marks हो फिर भी आप आविदन कर पाएंगे soldier color के बारे में बात कर लिए है तो आपको यहाँ पर बता दिया है soldier के जो color के पदो पर भरती निकालेगे simple simple 10 वे के past candidate को आविदन कर पाएंगे किसी भी side से past किया हो art side या science side या कॉमर से किसी से भी past किया हो आप form को आविदन बिलकुल कर पाएंगे हर subject में कम से कम 50% से 60% माक्स आपके होना चाहिए दूस्तो और यहाँ पर आई यह बात कर लिए इस form को आविदन करने के लिए यानि कि जो यहाँ पर soldier treatment के पदो पर भरती निकाली गई है soldier treatment के जो पदो पर भरती निकाली गई है उसके लिए आपको जो education qualification है वो simple simple 8 वी 10 वी पास की मारशिट आपके पास होनी चाहिए आई टिया का साथी पिकर भी बिलकुल आपके पास होना चाहिए अधिक जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दे कि OPCL website पर OPCL no tipikation भी जाकर आप चेक कर पाएंगे और यहां पर आई यह बात कर लिए क्या क्या डोकुमेंट यानि की फिर्म को आविदन करने के लिए क्या क्या दस्ता भी जलेंगे तो यही आपको बताएंगे फूटो और सिगनेचल लाइट क्लेर बैक्गरॉंड फूटो आपके पास होना चाहिए अगर या अधार कार्ड आपके पास किसी भी प्रोब्लम से नहीं तो कोई दूसरा डोकुमेंट लगा के इस फिर्म को प्रूप यानि कि आविदन आप कर पाएंगे बीना प्रोब्ल की गई तो यहां पर आप देक वा रहोंगे जनरल जो लिए उनके लिए बिल्कुल सवारी फिस नंतारीत की वह और ओकर के जो मल इट हैं बात करेंगे तो यहां पे आपको बता दिये जाए जाए यहां पेफरवरी 2024 से इस भरती की सुलवाती डेट फिक्स कर दी गए है इस भरती के बारे में अभी तक कुछ भी जानकारी नहीं मिली है जैसे कुछ भी जानकारी मिलेगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से बस इतना है तो बीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटीपिकरस बिल्कुछ जड़ू दबालें जितना होसके अपने दोस्तों के साथ भी सेर कर दीजिए और जहां कहीं भी इस भरती में कुछ ना समझ में आप कमेंट कर दीजिए हम आप सभी को रिप्ल सब्सक्राइब करें